Good morning everyone. आशा करता हूँ आप लोग घर पे होंगे, स्वस्थ होंगे और कोविड प्रोटोकॉल्स को फॉलो कर रहे होंगे। अभी अनलॉक का प्रोसेस कई जगह पे स्टार्ट हो गया है, तो ये एक गुड न्यूज़ है क्योंकि केसेस भी काफ़ी ज़्यादा कम हो रहे हैं। दिल्ली जैसे जगहों पे भी काफ़ी केसेस कम हो रहे हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि कंट्रोल में आ रहा है हमारा ये डिज़ीज़ जो है कोविड। तो चांसेस हैं कि बहुत जल्द ही गुड न्यूज़ आ, आ सकता है। तो थोड़े दिन की और बात है, उसके बाद वापस से क्लासरूम प्रोग्राम्स चालू हो सकते हैं। अभी तक हमने लास्ट लेक्चर की अगर हम बात करें तो लास्ट लेक्चर में हमने फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट कर दिया था। काफ़ी लेंदी हो गया था चैप्टर, ऑल ऑल्दो उसमें काफ़ी सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी पता थी, स्टिल हमने एक डिटेल में उसको पढ़ने की कोशिश करी है। <clears throat> आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, लेकिन उसके पहले मुझे उम्मीद है कि आपने पहले चैप्टर का एक्सरसाइज भी कर लिया होगा, फिर उसके बाद उससे बेस्ड जितने भी क्वेश्चंस हो सकते हैं आपने सारे के सारे क्वेश्चंस देखे होंगे, नोट्स आपको अच्छे से याद हो गया होगा और बुक का एक्सरसाइज एटलीस्ट आपने किया होगा। अगर नहीं किया है तो अभी भी अभी भी आपके पास टाइम है कि वो वाला चैप्टर आपको एक तरीके से पूरी तरीके से कंप्लीट कर देना है। अगला चैप्टर स्टार्ट करने से पहले ये हो जाना चाहिए कि पहले चैप्टर में कहीं पे भी कोई भी दिक्कत ना हो, कैसा भी क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए तो आपको उसका आंसर देना आना चाहिए। कितना ही फंसा के फंसाने की कोशिश करी जाए आपको, आपसे वो क्वेश्चन सॉल्व हो ही जाना चाहिए। आज स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट चैप्टर। चैप्टर का नाम है microorganisms friend and foe. ये बायोलॉजी का चैप्टर है और microorganisms जो है ये टर्म अपने आप में ही सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। क्या है ये कि microorganism, micro शब्द का मतलब क्या होता है, माइक्रो मतलब जो बहुत ही ज़्यादा छोटे हों, ठीक है। तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो बहुत ही ज़्यादा छोटे हों, इतने ज़्यादा छोटे हों जिनको हम अपनी नंगी आंखों से नहीं देख सकते, इस तरह के ऑर्गेनिज्म को हम क्या बोलते हैं, microorganisms. और इस चैप्टर में हम बात करने वाले हैं कि कुछ microorganisms होते हैं वो हमारे लिए फ्रेंड्स जैसे होते हैं, वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं, और वहीं कुछ ऐसे microorganisms होते हैं जो हमारे लिए नुकसान बहुत ज़्यादा हमारे हमारा करते हैं। जैसे बहुत सारी बीमारियां ऐसी होती हैं जो microorganisms की वजह से ही हमें होती हैं, ठीक है। तो हम दोनों ही चीज़ों के बारे में पढ़ने वाले हैं, microorganisms के टाइप के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो इस चैप्टर में इन चीज़ों के बारे में थोड़ा सा डिटेल में पढ़ने वाला हूँ, ऑल्दो आपने क्लास Seventh में भी शायद पढ़ा हुआ थोड़ा बहुत। तो स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर। इंट्रोडक्शन में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं क्या कह रहा है। The microorganisms और microbes are so small in size that they can not be seen with the unaided eye. Unaided, aid का मतलब क्या समझते हो?
एड मतलब किसी तरह का सुविधा देना, किसी तरह का सहायता देना। तो आँखों को बिना सहायता दिए हम इन चीज़ों को नहीं देख सकते। इन इतने छोटे ये होते हैं ये ऑर्गेनिजम्स कि इनको हम नहीं देख सकते, ठीक है। तो अनएडेड आईज से हम नहीं देख सकते। अगर आँखों के सामने कुछ ऐसे इक्विपमेंट्स हमने लगा दिया होता जिससे हम बिल्कुल छोटी चीज़ों को भी जूम करके देख सकते थे, तो हम बोल सकते हैं कि वो एडेड आईज है, ठीक है। तो एडेड और अनएडेड का वर्ड, वर्ड का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। Some of these such, uh, some of these such as the fungus that grows on bread can be seen with a magnifying glass. तो, तो आपके लिए ये बड़ा आसान हो जाएगा कि अगर microorganisms कैसे होते हैं देखना ही है और आपके पास इक्विपमेंट्स नहीं है तो एटलीस्ट एक हैंड लेंस तो होगा ही, ठीक है। हैंड लेंस अगर होता है आपके पास में तो हैंड लेंस से बड़ी आसानी से आप इनको देख सकते हो। किसको देख सकते हो? फंगस को देख सकते हो। फंगस किसके ऊपर? जो ब्रेड वगैरह होता है, ब्रेड के ऊपर फफूंद लग जाता है, उसी फफूंद को ही बोलते हैं फंगस, ठीक है। और हमारी बॉडी में इच, इचिंग वगैरह हो जाती है, रिंग्स वगैरह हो जाते हैं, तो वो भी एक तरीके से फंगल इन्फेक्शन का ही कराया धराया है, तो वहाँ पे भी फंगस होते हैं, ठीक है। तो अगर आपको फंगस देखना है तो ब्रेड को दो तीन दिन के लिए ऐसे ही छोड़ दोगे अगर आप खुले में, तो ब्रेड के ऊपर कुछ पाउडरी पाउडरी सा एक स्ट्रक्चर आके लग जाता है, उसके ऊपर आके चिपक जाता है, और वो थोड़ा सा डार्क कलर का हो सकता है, ब्राउनिश कलर का हो सकता है। उसको अगर आप मैग्नीफाइंग ग्लास से देखते हो तो वो क्लियरली उसमें जो भी ऑर्गेनिज्म है उसके इंडिविजुअल इंडिविजुअल अलग-अलग करके आपको उनको देख सकते हैं, ठीक है। तो वो सबसे बड़े microorganisms में हो सकते हैं जिनको बड़े आसानी से आप देख सकते हो। बाकी सारे मैक्सिमम microorganisms को देखने के लिए आपको एटलीस्ट एक माइक्रोस्कोप की तो, की तो ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है, ठीक है। Others can not be seen without the help of a microscope. बाकी जो microorganisms हैं, अगर फफूंद के बारे में, बारे में छोड़ दें, फंगस के बारे में छोड़ दें, तो फंगस के अलावा जो मैक्सिमम microorganisms होते हैं उनको हम बिना माइक्रोस्कोप के तो देख ही नहीं सकते, इतने ज़्यादा छोटे होते हैं। That is why these are called microorganisms और माइक्रोब्स। इनको microorganisms भी बोल सकते हैं और माइक्रोब्स भी बोल सकते हैं। Microorganisms are classified into four major groups. तो ये आपको याद रखना है कि जो microorganisms या फिर माइक्रोब्स जो होते हैं वो मेजरली चार ग्रुप्स में डिवाइड किए गए हैं, और उनके क्या-क्या नाम है? उनके नाम है bacteria, fungi, protozoa and algae, ठीक है। Bacteria, fungi, protozoa and algae.
ये चारों मेजर नाम आपको याद रखना है। और ये जो लेफ़्ट साइड में ये पिक्चर देखा, ये थोड़ा सा कार्टून वाला वर्जन बोल सकते हो इसको, आप थोड़ा सा एनिमेटेड वर्जन बोल सकते हो। एग्जैक्टली ऐसे नहीं दिखते हैं, इसमें जो आँखें वगैरह बनाया हुआ है या फिर जीभ वगैरह बनाया हुआ है या दांत बनाया हुआ, मुंह बनाया हुआ है, इनको अगर हटा दिया जाए तो थोड़ा बहुत इस तरह के दिखते हैं। और microorganism को थोड़ा सा और अच्छे से समझना है तो आजकल के टाइम में न्यूज़ में खूब कोरोना को लेके खूब चर्चाएं हो रही हैं। तो जब भी कोरोना के बारे में बात आती है तो एक बॉल जैसा स्ट्रक्चर दिखता है और उस पर स्पाइक्स लगे हुए होते हैं, ठीक है। तो वो जो स्पाइक्स वाला स्ट्रक्चर है एक बॉल के ऊपर, वो भी एक तरीके का microorganism है, ठीक है। वो इतना ज़्यादा छोटा है कि उसको हम क्लियरली नहीं देख सकते। हाँ, अगर हम उसको जूम करते तो जैसा वो टीवी में दिखाता है या न्यूज़पेपर में दिखाता है वैसा ही करके कुछ स्ट्रक्चर हमें नज़र आता, ठीक है। अब एक एक्टिविटी करने को बोला, एक्चुअली दो तीन एक्टिविटीज़ हैं इस चैप्टर में, मेरे ख्याल से पाँच या छः एक्टिविटीज़ हैं। तो अगर आपसे हो सकता है तो आपको करना है। उसके बाद तो हर एक्टिविटी के बाद में हम ऑब्जर्वेशन ज़रूर देखेंगे, उसके बारे में डिस्कशन डिस्कशन ज़रूर करेंगे। तो इस एक्टिविटी में क्या कह रहा है, collect some moist soil from the field in a beaker and add water to it it. तो मॉइस्ट सॉइल लेना है, मतलब थोड़ा सा गीली मिट्टी लेनी है और उसको एक बीकर में डालना है और उसमें थोड़ा सा पानी मिला देना है। After soil particles have settled, observe a drop of water from the beaker under a microscope. क्या करना है कि मॉइस्ट सॉइल लेना है और उसमें उसको एक बीकर में रखना है और उसमें पानी मिला देना है। पानी मिलाने के बाद में ऑब्वियसली क्या होगा कि एक टाइम के बाद में सारे जो डस्ट पार्टिकल्स होंगे या फिर मिट्टी के पार्टिकल्स होंगे, जो हैवी पार्टिकल्स होंगे, जो पानी में नहीं घुल सकते, वो धीरे धीरे सेटल डाउन कर जाएंगे। जब सेटल डाउन कर जाते हैं उसके बाद से पानी का एक बूंद लेना है और वो एक ड्रॉपर की मदद से उसको लिया जा सकता है, उसमें से खींच लेना होता है। और उस एक बूंद को स्लाइड पे रख के, स्लाइड क्या होता है, एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, उसके बीच में इस तरह का कुछ स्ट्रक्चर होता है। उस स्ट्रक्चर, ये वाला जो बीच का ये वाला पोर्शन होता है, इसी पोर्शन पे ही एक्चुअली माइक्रोस्कोप के थ्रू ऑब्जर्व किया जाता है। तो इस जगह पे इस, इस सर्कल के बीच में अगर आप एक ड्रॉप डालते हो और उसको माइक्रोस्कोप के अंडर में ऑब्जर्व करते हो तो आपको, आपको कुछ ऑब्जर्वेशंस आपको देखने को मिलेगा। और वो ऑब्जर्वेशन क्या-क्या होंगे वो इस एक्टिविटी के बाद में मेरे ख्याल से लिखा हुआ होगा। हाँ, इस एक्टिविटी के बाद में ही लिखा होगा। एक और एक्टिविटी ये है, इसको भी पढ़ लेते हैं। Can I take a few drops of water from a pond, spread on a glass slide and observe through a microscope. Glass slide हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया क्या होता है उसके ऊपर। अब इस बार जो क्या करना है कि पानी को डायरेक्टली पानी का एक बूंद डालना है और उसको माइक्रोस्कोप के अंडर में ऑब्जर्व करना है। Do you find tiny organisms moving around?
ऑब्जर्वेशन हमें ये करना है कि एक्टिविटी वन जो दी हुई है और एक्टिविटी टू दी हुई है, क्या दोनों के अंडर में सेम तरह का ही आपका ऑब्जर्वेशन मिलेगा? तो आंसर है नहीं, <coughs> क्योंकि अलग-अलग तरह के क्लाइमेट में, अलग-अलग तरह के कंडीशंस में अलग-अलग तरह के Microorganisms पाए जाते हैं। ऑब्जर्वेशन में क्या कह रहा है कि those small things you observe through the microscope are called microorganism. Microorganisms नहीं करेंगे, माइक्रो ऑर्गेनिज्म करेंगे, ठीक है। तो एक एक को अगर हम इंडिविजुअली बात करें तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म, अगर ढेर सारे हैं कलेक्टिवली तो microorganisms. Some of the pictorial examples are given in the next section. तो ये है टाइप्स ऑफ बैक्टीरिया। अगर इसको क्लियरली देखना, देखा जाए तो बुक में आपको ज़्यादा क्लियरली समझ में आएगा। तो एक स्पाइरल बैक्टीरिया, स्पाइरल मतलब क्या होता है, जो करली करली इस तरह का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो इस तरह का स्ट्रक्चर इनका होगा जो स्पाइरल बैक्टीरिया है। फिर रॉड शेप्ड बैक्टीरिया, ये रॉड की तरह इनका स्ट्रक्चर होगा। आगे आ, उसके बाद एल्गी के टाइप्स हैं, दो के बारे में इसमें बताया हुआ है। एक तो क्लेमिडोमोनस, क्लेमिडोमोनस इस तरह का दिखता है और स्पाइरोगाइरा इस तरह का दिखता है। स्पाइरोगाइरा को भी अगर आप ऑब्जर्व करो तो ये भी एक तरीके से स्पाइरल जैसे कुछ स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है, ठीक है। आगे these are types of parameciums. Parameciums में सबसे, अ, सबसे ज़्यादा पॉपुलर और कॉमन एग्जांपल अमीबा, और एक पैरामीशियम खुद से ही एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, चूँकि ये पैर जैसा एक स्ट्रक्चर होता है तो इससे, इससे जो है हमें ये टर्म याद रखने में ईजी ही होगा कि पैरामीशियम जो होता है वो पैर जैसा स्ट्रक्चर होता है। अमीबा का हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, इसका कुछ हाथ पैर तो सर पैर होता नहीं है फिक्स्ड, सारी चीज़ें फ्लेक्सिबल होती हैं, इनका पैर भी नहीं होता है, तो स्यूडोपोडिया इनको बोला जाता है। ये सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी पढ़ रखी हैं। और फंगी की ये तीन टाइप्स हैं। ब्रेड मोल्ड के ऊपर जो दिखेंगे उनका कुछ और स्ट्रक्चर होगा, पेनिसिलियम जो होंगे उनका कुछ और स्ट्रक्चर होगा, एस्पेरिग, एस्पेरगिलस जो होगा उसका कुछ और स्ट्रक्चर होगा। तो I hope ये चीज़ें आपको थोड़ा-थोड़ा करके क्लियर हो गया होगा। बाकी, अ, आप लोग इन चीज़ों को, अ, ढंग से पढ़ो और जो भी स्ट्रक्चर्स हैं उनको क्लियरली, अ, ढूँढने की कोशिश करो। इंटरनेट पे अगर आप ढूंढोगे तो ज़्यादा क्लियर स्ट्रक्चर्स मिलेंगे। जैसे वो बैक्टीरिया के बारे में अगर हम बात करें तो स्पाइरल जो बैक्टीरिया है उसको अगर आप इंटरनेट पे सर्च करोगे तो ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का आपको पिक्चर मिलेगा और, और ज़्यादा अच्छे से उस, अ, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को समझने में आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो आज यहीं रहने देते हैं, बाकी नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। Thank you.